आईए और जानकारी लेते हैं कि बहुत ही इनके साथ में जो दुगत गटना है ये गटना ही कहेंगे क्योंकि आज ये कुछ लोग अपनी बीवी बच्चों को घर पर छोड़के बुजरिक मावाब को छोड़कर यहां जंतर मंतर पर पड़े हुएं और कुछ महिला हैं जो अ अपनी मांग को लेके जंतर मंतर पर यहां पड़े हुएं कि इनकी गुहार सुनी जाए इसकी बीच पर हमारे एक सिक्षा मित्र और हैं और आईए हम इसे जानकारी लेते हैं परजे शोहान दिश्टिक बदाईयों से मैं आया हूँ आज ये धने पर आप दूसरा दिन है तो आपकी क्या मांगें क्या अध्याद इसके अंदर आप लागू कराना चाहते हैं हमारी मांग ये है कि जब हमारा सिक्षा मित्र पर चैन हुआ था तो हम ग्राम पंचाथ लेवल पर हमारा चैन हुआ था और मेरिट के आधार पर चैन हुआ था उस MNR के आधार पर हमारी टाप Most Merit थी, उसके आधार पर मेरा चेहन हुआ और में सिक्षा नित्र पे नियुकत हुआ और मैंने 17 साल इस सिक्षा मित्र की रूप में अद्धापन कारिय किया उस जो हमारा कीमती समय था जो जीवन का एक बहुत कीमती समय था वो मैंने 17 साल इस बिभाग में आके गमाए सरकार ने उसी 20 हमारे लिए हम लोग इसनातक हुए इसनातक के बाद में उन्होंने सरकार ने बिभागी हमको टीटी कराई वो सुरी विभाग ने हमारे लिए बीटी सी कराई और उस बीटी सी को हमने अजजाम के दोरा उतिर्ण किया उतिर्ण करने के बाद में सरकार की दोरा ही विद्वित प्रक्रिया अपनाते हुए हमको साय के जहपक के पर समाउजद किया गया मैं उस सरकार से जानना चाहता हूँ मैंने खुद उस विभाग पर चैनित नहीं हुआ हूँ वो आपके विभाग के दोरा आपके कानून के दोरा हमारे लिए चैनित किया गया है मैं जानना चाहता हूँ ये कमी आपकी सरकार की है आपके सचिप की है आपने उसमें जो आपने एक प्रकिरिया अपनाई थी उस प्रकिरिया में क्या कमी छोड़ी जिसके तहर हमारे लिए साइकर टापक के बद में भेजा गया और आज उसमें कुछ कामिया रह गई तो इसका दोस ये काम सिक्षा मितर का दोस नहीं है इसमें अगर दोस है तो कि उन कमियों को दूर करते हुए हमको सिक्षा मितर के बस से हटाना नहीं चाहिए हमारी भाबनाओं को रखते हुए हमें हमारा मान सम्मान देना चाहिए मैं सरकार से मान करता हूँ कि माननी स्प्रिम कोड के दोरा कुछ कमिया रह गई अगर हमारा समय उज्य रद किया गया है तो उन समाज उनके लिए उन कवियों के लिए दूर करते हुए अनसुची नो के अंदर सिलसोधन करते हुए एक राज सरकार और भरत सरकार ये बैसा कानून बनाए जिसके दोरह हमारा मान सम्मान बापस लिया लाया जाए और पुना आज कर हमारे एक लाइक बापतर जार सिक्षा में तरसाथियों के आज मेरे चेरे पे रोना आ रहा है कि मैं परवारों को कहां लेकर जाओं आज मेरी ये बचासतार होते जा रही है मैं कहा रोजगार सोनूं मेरी लड़की की साधी होने के लिए बच्चे का एडविशन होने के लिए बताईए मैं कहां जाओं मैं आत्मत्र करूं या का करूं बताईए आप ही मुझे उत्तर दीजिए मैं सरकार से निवेदन करता हूँ मैं यहाग रह करता हूँ कि माननी सुप्रीम कोड का सम्मान करते हुए एक अनसूची नौके अंतरगत राज सरकार और भारा सरकार एक ऐसा कानून लाए जिस कानून के तहर हमारा समायोजन बहाल किया जाए यह समायोजन में कुछ कमिया रह गई है तो मैं सरकार को इस मंच के मातम से कहना चाहता हूँ कि जिस सच्बों नों कमिया छोड़ी है और सच्बों के लिए उच्छें के अंतर भेजा जाए और उनके लिए भी वोई सजादी जाए तो आज मैं रोटों में घुम रहा हूँ तो उन सच्बों को लिए भी वोई सजादी जाए इसमें कमी हमारी नहीं है मैं निर्दोस हूँ उन निर्दोसों के लिए ऐसा नहीं है कि 17 साल की सेवाओं के बाद उससे रोजगार चीना जाए सरकार का उद्देश होता है सरकार अपने हर संकल पत्र में हर गोशा पत्र में बादा करती है रोजगार देने की आज हमसे रोजगार चीनने की बात कर रही है तो एक बार मैं पुनहा भारे सरकार उत्तरप्रदेश सरकार से बात निवेदन करता हूँ कि वो अद्या देश लाए और हमारे लिए उसमें संसोधन करके साहिक अध्यापकपत पर बापस लाए दूसरी बात मैं इस मंच के मादधम से आपसे कहना चाहता हूँ इस मीडिया में के मादधम से कहना चाहता हूँ कि सरकार कहरे है सुप्रीम कोट ने कहा है कि इनके लिए दोजार उनिस तक विवस्ता के तहित रखिये मैं उनसे जानना चाहता हूँ यद मैं आयो कि हूँ मैं टीटी नहीं हूँ तो यह बताईए मैंने 17 साल जिन बच्चों के लिए सिक्षर कारिये से सिक्षा दिये कि अब बच्चों के साथ आपने क्यों अन्याय कराया है आप फिर आगे की मांदे की बात करते हो तो मांदे के अगर मैं सिक्षर कारिये करूँगा तो कि मैं यह को जाँगा इन बच्चों के साथ अंत्गार नहीं होगा इसमें मैं कह सकता हूँ कि राजनीती और राजनीती कह नहीं नहीं से इसमें राजनिती की बढ़ू आ रही है